नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है हर्मंदीव सिंग स्वागत है आपका इजी लेक्टोनिक फॉर यू में आज मैं आपको पढ़ाऊंगा कांटिनूस वेव रडार क्या होती है इसका वर्किंग प्रिम्सिपल एप्लिकेशन बड़े ही असानी से पढ़ाऊंगा आपने आज तक कैसी कोई वीडियो लेक्ट्र नहीं देखा होगा जिसमें आपको सब समझा जाए इसमें आपको ज्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं सरफ वर्किंग तक आप इस वीडियो को देख लीजिए उसके बाद आपको सब समझा जाएगा शुरू करने से पहले एक मोटिवेशन कोट ब्रोसा खुद पर रखोगे तो तागत बन जाती है अगर और दूसरों पर रखोगे तो कमजोरी बन जाती है चलिए इंट्रोडक्शन के साथ एक कॉंटिन्यूस वेव रडार में हम क्या करती हैं कॉंटिन्यूस रेडियो वेव सिगनल भेजते हैं ठीक है कॉंटिन् और वापस टकरा के जो आता है सिगनल नॉन स्टेशनरी टार्गेट से आता है जो मुविंग टार्गेट होती है मुविंग टार्गेट हम कैसे पता करते हैं डॉपलर एफेक्ट से देखिए इससे पहले आप डिस्क्रिप्शन में और आई कार्ड में लिंक का डॉपलर जिस पर सारी रडार्गेट काम करती है ठीक है जो भी यह कांटिनुस वेव कि तो यह वीडियो देख लीजिए डिस्क्रिप्शन में या आई कार्ड में इसका लिंक है देखिए इसमें हमारे दो दो एंटीना यूज यूज आते हैं दो ठीक है जो हमारी नॉर्मल डार्ट सी बेश सेङ्ट होता है जो टार्सिवी वी करता है और लेकिन कांटिनुस वेव रडार में दोस्त एक यह देखिए पिचर में आपको दिख रहा होगा यह को टास्मिटर है जो सिग्नल चैनल बह rejoिवर टीन एनट जो सिग्ल्स पर प्र. रोट एक है इसकी स्पेशल्टी है कि यह continuous वे बेजते हैं basic में हम pulse बेजते थे जैसे कि यह देखो क्या है पल्स सिगनल बेजते थे not जो moving target नहीं था ठीक है और continuous में continuous signal बेजते हैं अब working समझिये सी यह रडार है हमारी यहां पर हमारा transmitter लगा यह section यह हमारा receiver section है ठीक है और यह रहा हमारा target ठीक है और दोनों target की बीच की दूरी है उसे हम range बोलते हैं ठीक है हो गया अब देखिए यह transmitter है देखिए यह unmodulated है modulated नहीं है continuous wave unmodulated मतलब transmitter में सिर्फ और सिर्फ oscillator लगा होगा कोई भी modulator नहीं लगा तो signal भेजा f0 f0 signal गया और target से टकरा के वापस आया f0 तो आएगा ही क्योंकि भेजा था और fd drift Doppler frequency ठीक है यह signal आएगा टकरा के वापस radar की और अब यहां पर देखिए important चीज़ अगर तो fr मतलब जो receive हुई frequency f0 plus fd है अगर प्लस होके आई है तो जो target है हमारी और आ रहा है towards radar मतलब radar की और अगर f0 minus fd है frequency receive होगी तो target moving away from radar वो radar से धूर जा है target ठीक है अब यह देखिए signal आया ठीक है detector ने detect कर लिया और यह mixer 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 as a differentiator काम करेगा कि इसके पास दोनों signal आ रहे हैं यह पहला जो हमने भीजा था और यह जो यह क्या करेगा इसको पता है कि f0 हमने तो इसने भीजा ही था signal तो क्या करेगा यह f0 को cut कर देगा और सिर्फ आगे भीजेगा fd जो के टकरा के signal target से वापस आया हूँ ठीक है तो beat frequency इसको एंप्लीफाई कर देगा एंप्लीफाई वर्जन और इंडिकेटर इसको डिस्प्ले में इंडिकेट कर देगा यह है इसकी वर्क की देखिए दोस्तों अगर हमने इसमें से velocity पता कर नहीं है कि कितनी स्पीड से target आ रहा है तो उसके लिए देखिए अब थोड़ा सा थोड़ा सा यह बस ज्यादा नहीं आर क्या है रेंज तो ठीक है इन दोनों के वीज की wavelength कितनी है माली लैंबडा डिस्टेंस है यूनिट वेवलेंद टोटल वेवलेंद कितनी होई तोटल डिस्टेंस ओबर यूनिट वेवलेंद टोडल डिस्टेंस कितना तू आर यह देखिए और और सिगनल पहले और डिस्टेंस गया सिगनल फिर आर डिस्टेंस वापस है मतल़ टोटल कितना हो गया तू आर तो टोटल डिस्टेंस बटे अपान यूनिट वेवलेंद यह हमारी wavelength होगी और one wavelength में होता है तो पाई रेडियन तो टोटल फेस कितना हुआ इन दोनों को multiply कर देंगे सिंपल यह इसका formula और कुछ नहीं है फेस निकालने का फेस निकल गया अब देखिए यह निकाल लिए हमने फ्रिकेंसी का हमारा velocity से क्या relation है वह निकालने हमने ठीक है देखिए हमने पता है कि अंगुलर फ्रिकेंसी क्या होती है है चेंज ओफेस विद रिस्पेक्ट टू टाइम डीफाइब डीटी फाइब कितना यह हमने निकाला यहां पर ठीक है तो तो क्या होगा फोर पाई यार बाई लैमडा फोर पाई वाई लैमडा कॉंस्टन बहार आगे और रेंज कितनी है रेंज किसके बराबर होती है विल से विलॉस्टी भी निकाल सकते हैं दोस्तों आपको यह वर्किंग पूरी की पूरी समझ आगी होगे अगर नहीं आई तो यह थोड़ी सी पीछे जाके वीडियो देख लीजिए आपको जरूर समझ में आ जाएगी अब एप्लिकेशन देखिए यह अन्मॉडुलेटेड क्या मेजर करने में काम आती है रलेटिव लॉस्टी जो मैंने आपको बताया भी वी यार जैसे पुलिस स्पीडों पुलिस स्पीडों मीटर है ना पुलिस पता करती है कि किस वहिकल की कितनी स्पीड है उससे चलान भरते हैं दोस्तों आगे देखिए आटो मोबैल ट्रैफ कि उसके बाद डॉकिंग स्पीड ऑफ लार शिप्स जो शिप्स होते हैं स्मुंदर में उनकी स्पीड चेक करनी है उसके बाद इंट्रूडर इंट्रूडर अलार्म जो चोर है कब घर में आते ही लारम भजेगा रेडियो वेब्स की मदद से डिटेक्ट कर लेंगे क्या र इसलिए आपको अच्छा लगा होगा तो सब्सक्राइब लाइक कमेंट जरूर करना मेरी वीडियो पर तब तक के लिए जैहिन वंदे मात्रम